गुड मॉर्निंग फ्रेंड्स, आज की वीडियो में आप सभी का स्वागत है। आज की वीडियो में हम लोग बात करेंगे RBI Assistant के बारे में। इसके 2021 के नोटिफिकेशन के बारे में आपको इस वीडियो में पूरा डिटेल में बताऊंगा, इसलिए वीडियो को लास्ट तक जरूर देखिए। अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ कर दो, बेल आइकन दबा दो, ऑल पर सेलेक्ट कर दो, ताकि जब भी मैं वीडियो डालूँ आपको सबसे पहले मिल जाए। तो चलिए फ्रेंड्स, आज की वीडियो को शुरू करते हैं। मैं आपको बताता हूँ one by one. So friend, जैसे कि आपको पता होगा RBI Assistant का जो 2019 का recruitment आया हुआ था उसका फाइनल रिजल्ट आउट हो चुका है। अगर आप आरबीआई के ऑफिशियल वेबसाइट पर जाओगे तो वहाँ पे आपको सारी चीज़ें मेंशन की गई है, सारी लिस्ट आ चुकी है जिनका भी फाइनल सिलेक्शन हो चुका है RBI Assistant 2019 के recruitment में। तो अब RBI Assistant जो है फ्रेश recruitment लेने के लिए रेडी है। तो आज की वीडियो में आपको इसी के बारे में पूरा डिटेल में बताऊंगा कि कब तक आपको RBI Assistant का जो 2021 का नोटिफिकेशन है वो देखने को मिल सकता है और अप्रॉक्स कितनी यहाँ पे वैकेंसीज आने वाली हैं। ठीक है, तो चलिए आगे देखते हैं। सो फ्रेंड, 2021 की अगर हम लोग बात करें तो इसमें जो एक्सपेक्टेड वैकेंसीज हैं 600 से लेके 1000 के रेंज में आपकी इसमें वैकेंसीज आती हैं। इसमें आपका जो एज लिमिट रहता है 20 से 28 साल रहता है, तो 20 से लेके 28 साल वाले इसके लिए अप्लाई कर सकते हैं। हालांकि एज रिलैक्सेशन दिया जाता है, कोई भी ग्रेजुएट कैंडिडेट इस पोस्ट के लिए अप्लाई कर सकता है RBI Assistant के लिए। और इसमें आपका कोई भी इंटरव्यू नहीं होता है, सिंपल सा प्री का एग्जामिनेशन होता है, फिर मेंस का होता है, एंड then आपका एलपीटी का टेस्ट होता है। ठीक है, लैंग्वेज प्रोफिशिएंसी टेस्ट। ओके, उसके बाद आपका कोई भी इंटरव्यू नहीं होता है, डायरेक्ट आपको यहाँ पे जॉब मिल जाती है। ठीक है, इसका जो प्री का एग्जामिनेशन होता है बहुत ही ईजी होता है, इसलिए इसका कट ऑफ भी बहुत हाई जाता है। आउट ऑफ 100 2019 में इसका कट ऑफ गया था 95, 96 और 97 तक यहाँ पे इसका कट ऑफ गया था 2019 में। ठीक है, इसका 2020 में कोई recruitment नहीं आया था, 2019 में ही recruitment आया था, लेकिन जो एग्जामिनेशन है वो 2020 में इसके हुए थे। ठीक है, तो चलिए अब हम बात करते हैं कि 2021 में हमको इसका नोटिफिकेशन कब तक देखने को मिल सकता है। फिर एक्सपेक्टेड डेट की बात की जाए तो 2021 का जो इसका नोटिफिकेशन है आपको दिसंबर 2021 में या जनवरी 2022 में देखने को मिल सकता है RBI Assistant का, क्योंकि जैसे कि आपको पता है अभी पेंडेमिक चल रहा है तो इतने जल्दी तो इसका नोटिफिकेशन नहीं आने वाला है। ठीक है, और वैसे भी आरबीआई जो अपना एंड एंड में वैकेंसीज निकालता है ईयर के एंड में, तो आपको दिसंबर 2021 या जनवरी 2022 में इसका नोटिफिकेशन आपको देखने को मिल सकता है। ठीक है, ये एक्सपेक्टेड डेट है, कोई ऑफिशियल न्यूज यहाँ पे आपका नहीं आया है, ये मेरा पर्सनल ओपिनियन है। ओके फ्रेंड्स, I hope आपको सारी चीज़ें समझ में आई होगी। अगर ये वीडियो पसंद आए तो लाइक करना, अपने दोस्तों के साथ शेयर करना, और कुछ कमेंट होगा तो कर देना फ्रेंड। तब तक के लिए अपना ध्यान रखना। Good bye.